जी नमस्कार, मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप mharo madhyapradesh का स्पेशल शो देख रहे हैं। मध्य प्रदेश में सरकारी स्कूलों की हालत ख़राब है, इतनी ज़्यादा ख़राब है कि अब माता-पिता अपने बच्चों को मध्य प्रदेश के सरकारी स्कूलों से बचाने लगे हैं, उनका एडमिशन नहीं करवा रहे हैं। आपको ये आंकड़ा जो है अंदर तक हिला देगा कि मध्य प्रदेश के जो सरकारी स्कूल हैं, 400 स्कूल ऐसे हैं मध्य प्रदेश के अंदर जहां पर इस नए सत्र में एक भी एडमिशन नहीं हुआ है। 400 स्कूलों में एक भी एडमिशन नहीं हुआ है और मध्य प्रदेश के प्राइमरी स्कूल की पहली कक्षा में तो 2000 स्कूल ऐसे हैं एमपी के अंदर जहां पर पहली कक्षा में एक भी बच्चे ने दाखिला नहीं लिया है या फिर पेरेंट्स ने एडमिशन नहीं करवाया है। आखिर मध्य प्रदेश के इन सरकारी स्कूलों का क्या होगा, आज इसी सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। मध्य प्रदेश की जो सरकार है वो लगातार शिक्षा के लिए बेहतर प्रयास कर रही है, इसमें कोई संदेह की स्थिति नहीं है। लगातार पीएम श्री स्कूलों को डेवलप कर रही है, सीएम राइज स्कूलों को बना रही है, लेकिन क्या अच्छी इमारतों को बना करके मध्य प्रदेश की शिक्षा की व्यवस्था को ठीक किया जा सकता है? सबसे बड़ा सवाल यह है। अगर इमारतें बनाकर ही शिक्षा का स्तर यदि ठीक होता हो तो फिर हर गांव में नई-नई इमारतें बना देनी चाहिए। मध्य प्रदेश का जो माता-पिता है, मध्य प्रदेश के जो पेरेंट्स हैं, वो सरकारी स्कूलों में इतना भरोसा क्यों नहीं कर पा रहे हैं? चर्चा इस पर होनी चाहिए। चर्चा इस पर नहीं होनी चाहिए कि आज सुबह मुंह धोया सरकार के मंत्रियों ने और नक्शा खंगालने लग गए कि कहाँ पर सीएम राइज स्कूल हम बनाएं, कहाँ पर पैसा डालें, कहाँ पर नई इमारत बनाएं। इस पर चर्चा नहीं होना चाहिए। इमारतें जरूरी है जहाँ पर इमारतें खंडर हो चुकी है, लेकिन इमारतें शिक्षकों से ज़्यादा जरूरी नहीं है। आखिर क्या वजह है कि सीएम राइज स्कूल और पीएम श्री स्कूलों को डेवलप करने के बाद भी मध्य प्रदेश में शिक्षा का स्तर इतना गिरा हुआ माता-पिता के माइंड में है कि अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में नहीं भेजेंगे, कर्जा लेकर प्राइवेट स्कूल में पढ़ा देंगे चाहे। आखिर ऐसी क्या वजह है? इस पर Mohan Yadav और उनकी सरकार के मंत्रियों को बैठकर मंथन करना चाहिए। 400 स्कूल ऐसे हैं बताइए जहां पर बच्चों ने दाखिला ही नहीं लिया, और पहली कक्षा में तो 2000, मध्य प्रदेश के 2000 सरकारी स्कूल ऐसे हैं जहां पर पहली कक्षा में किसी माता-पिता ने अपने बच्चों का एडमिशन ही नहीं करवाया। तो फिर क्या ऐसे में ये जो सरकारी स्कूल है आने वाले समय में बंद हो जाएंगे, या फिर इन स्कूलों को चलाने के लिए सरकार के पास कोई ठोस ऐसा कदम है कि जो प्राइवेट स्कूलों में जो भर्तियां हो रही है बच्चों की, उनको रोक करके उनको डाइवर्ट किया जा सके सरकारी स्कूल की तरफ। मैंने अभी हाल ही में कहा है कि सीएम राइज स्कूल बनाए जा रहे हैं, पीएम श्री स्कूल बनाए जा रहे हैं। लगातार सरकार के द्वारा नए नए भवनों का निर्माण किया जा रहा है, लेकिन नए भवन क्या इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण है? क्या नए भवनों से मध्य प्रदेश के पेरेंट्स आकर्षित होंगे अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भर्ती करवाने के लिए? बिल्कुल नहीं। नए भवनों की मध्य प्रदेश में इतनी ज़्यादा आवश्यकता नहीं है जितने नए और यंग टीचर की आवश्यकता है, नए शिक्षकों की भर्तियों की आवश्यकता है, क्योंकि अब जमाना बदल चुका है। शिक्षा का स्तर अब जो है वो और भी बड़ा हो चुका है। आजकल छोटे छोटे बच्चों के हाथ में मोबाइल फ़ोन है, उस मोबाइल फ़ोन से बच्चा इतना ज़्यादा एडवांस हो चुका है कि अब जो पुराने वाले जो टीचर हैं उनको शायद अब रिटायर करने की आवश्यकता है और रिटायर करके नए यंग टीचरों को जो है मध्य प्रदेश की सरकार नियुक्ति दे सकती है। लेकिन क्या इतना बड़ा ठोस कदम मध्य प्रदेश की सरकार उठाएगी? दिल्ली में आप देखिए, दिल्ली में सरकारी स्कूलों में ज़्यादा बच्चे पढ़ते हैं बजाय प्राइवेट स्कूलों के। अब जो रईस है उनका तो कुछ कह, कह नहीं सकते, लेकिन दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की सरकार ने जिस तरह से शिक्षा और स्वास्थ्य को बढ़ावा दिया है, मोहल्ला क्लिनिक खोले, उसके बाद में सरकारी स्कूलों के जो जर्जर भवन थे उनका रिनोग्रेशन करवाया, नई नई बिल्डिंगें नहीं बनाई, उन्हीं को ठीक करवाया, प्राइवेट स्कूलों से अच्छी सुविधाएं उन स्कूलों में मुहैया करवाई, अच्छे शिक्षकों की भर्तियां करवाई, तब जाकर दिल्ली के जो पेरेंट्स हैं उन लोगों को भरोसा हुआ कि यार हमारे बच्चे सरकारी स्कूल में ज़्यादा अच्छी शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं। इसलिए सरकारी स्कूलों का रुझान, सरकारी स्कूलों पर रुझान जो है पेरेंट्स का ज़्यादा बढ़ गया दिल्ली में। लेकिन वही मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो मध्य प्रदेश में जिस तरह से लाडली बहना योजना का प्रचार प्रसार शिवराज सिंह चौहान ने किया था, क्या मोहन यादव शिक्षा का प्रचार प्रसार उसी जोर से कर पाएंगे, उसी जज्बे से कर पाएंगे, क्या उसी इंटेंशन से कर पाएंगे? आपने वोट लेने के लिए लाडली बहना का जो प्रचार प्रसार घर घर तक पहुंचा दिया, क्या आप सरकारी स्कूलों का प्रचार प्रसार घर घर तक पहुंचा पाएंगे? ये जिम्मेदारी क्या सरकार की नहीं बनती? क्या आपके स्कूलों में इतनी अच्छी सुविधाएं देकर के आप पेरेंट्स का मन जो है वो डाइवर्ट कर सकते हैं कि आपके बच्चों का भविष्य जो है सरकारी स्कूल में ज़्यादा अच्छा है प्राइवेट स्कूलों से? क्या मध्य प्रदेश ये कल्पना कर सकता है? नहीं तो फिर वो 2000 स्कूल जहां पर पहली कक्षा में भर्तियां ही नहीं हुई, क्या उन स्कूलों को बंद ही कर दीजिए? प्राइमरी स्कूलों की हालत कई जिलों में यह है कि बच्चों की संख्या कम है, शिक्षकों की ज़्यादा है, ये हालत है। मैं ग्राउंड रिपोर्टिंग पे गया था, ये सच्चा किस्सा मैं आपको बता रहा हूँ, जहां पर पांच बच्चे पढ़ते हैं और आठ टीचर हैं उस स्कूल में।
पांच बच्चों के ऊपर आठ टीचर हैं। आप बताइए ये हालत है प्री प्राइमरी स्कूल की खास करके। क्या प्री प्राइमरी स्कूलों को सुधारा जा सकता है, उसमें अच्छी सुविधाएं दी जा सकती है? क्या बच्चों और माता-पिता का माइंड डाइवर्ट करके, प्रचार प्रसार करके, अच्छी सुविधाएं देकर, अच्छे टीचर की भर्तियां करके क्या मध्य प्रदेश की सरकार मन डाइवर्ट कर सकती है? ये सबसे बड़ा सवाल है। सबसे बड़ा सवाल ये है कि जो 2000 स्कूल जहां पर पहली कक्षा का एक भी छात्र जो है एडमिशन नहीं ले पाया, या बच्चों बच्चा क्या एडमिशन लेगा, माता-पिता भरोसा नहीं कर पाए सरकारी स्कूलों में, क्या उन स्कूलों को और बेहतर बनाने की आवश्यकता है? जिन 400 स्कूलों में एक भी एडमिशन सरकारी स्कूलों में नहीं हुआ, उन 400 स्कूलों की मनोदशा आप सोचिए। जहां पर ठीक-ठाक व्यवस्था है वहां पर पेरेंट्स भेज रहे हैं अपने बच्चों को, ऐसा नहीं है। तो 2400 स्कूल मध्य प्रदेश के ऐसे हैं जहां पर एक भी दाखिला, जो 400 स्कूलों में तो एक भी नहीं हुआ और पहली कक्षा में 2000 स्कूलों में एक भी दाखिला नहीं हुआ। आप सोचिए कि ये स्तर है मध्य प्रदेश की शिक्षा का। और एक और बात सोचने लायक ये है कि प्रचार प्रसार का भी इसमें, जैसे प्राइवेट स्कूल स्कूलों के आप विज्ञापन देखते होंगे, उस विज्ञापन में आप देखते होंगे कि वो सारी सुविधाएं स्कूलों की बताते हैं कि हमारे स्कूल में इस तरह की सुविधाएं हैं। आपने कभी सरकारी स्कूल का विज्ञापन पेपरों में क्यों नहीं देखा? क्योंकि शिक्षा का स्तर मध्य प्रदेश की सरकार बढ़ाना ही नहीं चाहती है। आपने लाडली बहना का विज्ञापन पेपर में देखा होगा, लेकिन शिक्षा का पेप-, विज्ञापन पेपर में नहीं देखा होगा। उसकी असल वजह यही है कि मध्य प्रदेश की सरकार लोगों के मन तक नहीं पहुंच पा रही है। जिस जोर शोर से मध्य प्रदेश की सरकार लाडली बहना का ढिंडोरा पीटकर घर घर पहुंच गई, वो सरकार क्या अपने सरकारी स्कूलों की अच्छी सुविधा पेपर में नहीं दिखा सकती? बच्चों के पेरेंट्स को नहीं समझा सकते क्या ये लोग? जिन लोगों ने लाडली बहना को घर घर पहुंचा दिया, क्या उनके कार्यकर्ता शिक्षा को घर घर पहुंचाने के लिए प्रयास करेंगे? सबसे बड़ा सवाल यही है। अगर नहीं करते तो क्या इन सरकारी स्कूलों को बंद कर देना चाहिए? बंद करना ही उचित रहेगा, क्योंकि अगर फि-, फिजूल खर्चा है तो फिर इससे अच्छा तो एमपी के जितने सरकारी स्कूल हैं उनको बंद कर दीजिए जहां पर एडमिशन नहीं आ रहे हैं। तो क्या मध्य प्रदेश की सरकार शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए अपने सरकारी स्कूलों को बेहतर तरीके से चला पाएगी, या फिर उन स्कूलों को हमेशा हमेशा के लिए बंद कर देगी? ये अभी भी सवालिया निशान है। बाकी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।